हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Test iq में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे working of four stroke petrol engine. Four stroke engine कैसे वर्क करता है। मैं आपको एक्चुअल डायग्राम जो है वो आपको अलग-अलग डायग्राम में हर एक कंडीशन, यानी कि जब हमारा suction stroke, compression stroke, heat addition और हीट रिजेक्शन, सभी के सभी जो प्रोसेस होते हैं सभी को मैं अलग-अलग डायग्राम में आपको एक्चुअल कंडीशन के साथ में बताऊंगा और एक-एक चीज़ को मैं बहुत ही बेसिक और डिटेल में समझाने वाला हूं। तो यदि फ्रेंड्स आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आपको ऐसा फील आएगा कि हाँ, engine जो है वो वर्क कर रहा है। एक-एक चीज़ को मैं क्रिस्टल क्लियर कर दूंगा और एक-एक पॉइंट को मैं डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है Four stroke petrol engine कैसे वर्क करता है, कौन-कौन से प्रोसेस होते हैं, सभी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब हमारा पिस्टन, जब हम, अब आप सभी को पता है कि सबसे पहले कोई भी engine स्टार्ट कब होगा, जब उसके अंदर फ्यूल एंटर होगा। और फ्यूल एंटर कब होगा, जब हमारा पिस्टन टॉप डेड सेंटर पे होगा। टॉप डेड सेंटर क्या होता है, यानी कि पिस्टन जो है हाईएस्ट पोजीशन पे होता है। आप सभी को पता है ये जो होता है ये क्लियरेंस वॉल्यूम होता है। क्लियरेंस वॉल्यूम मैंने आपको अलग, अ, पिछले वीडियो में भी बताया था। तो ये जो क्लियरेंस वॉल्यूम होता है, यहाँ से जो पिस्टन है वो नीचे की साइड जाएगा और नीचे की साइड जाएगा तो इस सिलेंडर में क्या क्रिएट होगा, वैक्यूम क्रिएट होगा। और वैक्यूम क्रिएट होगा तो उस वैक्यूम को फील करने के लिए इस जो है आपका ये इनलेट वाल्व है, यहाँ पे क्या है, ये इनलेट वाल्व, इनलेट वाल्व है। और सक्शन के टाइम में हमारा इनलेट वाल्व जो ओपन होता है और ये आपका है आउटलेट वाल्व, या फिर इसे हम एग्जॉस्ट वाल्व भी कहते हैं। तो दोनों नाम आपको याद रखने हैं। और इसको इनलेट वाल्व को सक्शन वाल्व भी कहते हैं क्योंकि यहाँ पे सक्शन होता है। और ये जो आपको दिख रहा है ये आपका है स्पार्क प्लग, जो ब्लैक कलर में है ये स्पार्क प्लग है। तो सबसे पहले जब हमारा पिस्टन जो है वो टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की तरफ जाएगा, तब यहाँ पे जो फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सर है, क्या बोल रहा हूँ मैं, फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सर। अब ये एयर फ्यूल मिक्सर कहाँ से आएगा, कार्बोरेटर जो होता है petrol engine में कार्बोरेटर यूज़ होता है और कार्बोरेटर का काम क्या होता है, एयर और फ्यूल को मिक्स करना। तो वो जो मिक्स किया हुआ एयर फ्यूल मिक्सर है वो इसके अंदर एंटर होगा। और इस टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि जो हमारा आउटलेट वॉल्व है वो कम्प्लीटली क्लोज रहेगा पूरे प्रोसेस में। जब हमारा पिस्टन जो है वो बॉटम डेड सेंटर पे पहुंच जाएगा, तब यहाँ पे देखिए सेकंड डायग्राम आप देखोगे तो पिस्टन यहाँ पे पहुंच जाएगा बॉटम डेड सेंटर पे। जैसे ही पिस्टन जो है हमारा बॉटम डेड सेंटर पे पहुंचेगा तो आप सभी को पता है कि जो शाफ्ट है वो कंटिन्यूसली रोटेट हो रही है। तो रोटेट हो रही है तो जैसे ही ये बॉटम डेड सेंटर पे पहुंचेगा तो ये जो हमारा सक्शन वाल्व है, सक्शन वाल्व ये क्लोज हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका सक्शन वाल्व है और ये आपका क्लोज हो गया है। और जो एग्जॉस्ट वाल्व है वो तो पहले भी क्लोज था और इसमें भी क्लोज है, ये आपको ध्यान रखना है। तो अब हमारा जो पिस्टन है वो बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर की तरफ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो मास है, मास है ये क्या है, कांस्टेंट है। कांस्टेंट क्यों है? क्योंकि ये जो हमारा सिस्टम है ये क्लोज सिस्टम हो गया है। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको यहाँ पे बता देता हूँ, थर्मोडायनेमिक्स की चीज़। ये आपका है इस टाइम ओपन सिस्टम और ये आपका हाँ, इस कंडीशन में होगा क्लोज सिस्टम। अब ये क्लोज सिस्टम क्यों है? क्योंकि यहाँ पे जो मास का ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है इस कंडीशन में, और इसलिए हमारा ये जो मास है कांस्टेंट है। मास कांस्टेंट है लेकिन वॉल्यूम हमारा डिक्रीज हो रहा है। तो वॉल्यूम हमारा क्या हो रहा है, कंटिन्यूअसली डिक्रीज। जब वॉल्यूम कंटिन्यूअसली डिक्रीज हो रहा है तो प्रेशर हमारा इंक्रीज होगा, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, कंप्रेशन। तो पिस्टन हमारा जब बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर की तरफ जाएगा तो इसे हम बोलते हैं कंप्रेशन स्ट्रोक। तो यहाँ पे आपको दोनों समझ में आ गए होंगे, कंप्रेशन स्ट्रोक और आपका सक्शन स्ट्रोक। तो मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे एक एक चीज़ आपको क्लियर हुई होगी। अब हम पिस्टन का जो है अगला मूवमेंट देखते हैं। तो हम नेक्स्ट जो है डायग्राम देखते हैं। मैं आपको जितने भी प्रोसेस होंगे सभी नए नए डायग्राम में आपको बताने वाला हूँ। अब यहाँ पे हम देखते हैं हमारा जो तीसरा डायग्राम है वहाँ पे पिस्टन जो है वो टॉप डेड सेंटर पे पहुँच चुका है। जब हमारा पिस्टन टॉप डेड सेंटर पे पहुँच जाएगा तो जो हमारा जितना भी मास है वो किस में होगा, सिर्फ क्लियरेंस वॉल्यूम में होगा। क्लियरेंस वॉल्यूम में होगा तो उस टाइम जो हमारा ये जो है आपका सिलेंडर के टॉप में, यानी कि स्पार्क प्लग जो है वो एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, तो ये अलग-अलग कंडीशन पे होते हैं, लेकिन ये हेड पे ही होते हैं। तो यहाँ पे ये क्या है आपका स्पार्क प्लग। ये जो स्पार्क प्लग है, जैसे हमारा पिस्टन जो है वो टॉप डेड सेंटर पे पहुंच जाएगा और जो मास है जितना कंप्रेस होना था वो मैक्सिमम कंप्रेस हो चुका है, उस टाइम हमारा जो है स्पार्क जनरेट होगा। यहाँ से स्पार्क प्लग से स्पार्क जनरेट होगा। तो जैसे ही हमारा स्पार्क जनरेट होगा तो वहाँ पे क्या होगा, करंट सप्लाई होगी और हमारा जो फ्यूल है वो बर्न स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है तो कुल मिला के जो हमारा पिस्टन है, यहाँ पे पिस्टन क्या है, रुका हुआ है, ये ध्यान रखना है आपको। इसलिए हमारी जो हीट एडिशन है वो हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पे हो रही है। हम बात कर रहे हैं ऑटो साइकिल की, क्योंकि petrol engine के अंदर जो साइकिल होता है वो ऑटो साइकिल होता है। तो यहाँ पे जो जैसे ही स्पार्क जनरेट होता है तो पिस्टन जो है वो रुका हुआ होता है। इसका मतलब जो है पिस्टन पहले टॉप डेड सेंटर पे आया और हीट एडिशन हुआ तो पिस्टन जो है tends to change the direction, यानी कि पिस्टन सिर्फ अपनी डायरेक्शन चेंज करेगा। तो इसका मतलब जो हमारी हीट जो है वो कांस्टेंट वॉल्यूम पे हो रही है। और यहाँ पे जो वोल्टेज जनरेट होता है वो स्पार्क प्लग का टेन थाउजेंड वोल्ट होता है, ये आपको ध्यान रखना है, टेन थाउजेंड वोल्ट क्या है ये वोल्टेज।
वोल्टेज, ये ध्यान रखना है कितना, टेन थाउजेंड। जैसे ही हमारा हीट एडिशन जो है वो कंप्लीट हो गया, तो जैसे ही हीट एडिशन कंप्लीट हो गया तो हमारा जो फ्यूल है वो बर्न होना स्टार्ट हो गया। यहाँ पे जस्ट स्पार्क हुआ है, यहाँ पे फिगर जो है पहला फिगर जो है ये थर्ड वाला, इसमें हीट एडिशन जस्ट हुआ है, यानी स्पार्क जैसे ही होगा तो वहाँ पे जो है ही जो हमारा फ्यूल है जस्ट स्टार्ट होगा बर्न। और जैसे ही कंप्लीट हमारा जो फ्यूल है वहाँ पे मैक्सिमम हीट जो है प्रोड्यूस होगी, तो वो जो हीट है यहाँ पे आप फोर्थ नंबर डायग्राम में देख सकते हैं, जैसे ही हीट जनरेट होगी तो ये हीट जो है हमारे पिस्टन को जो है पुश करेगी, और जैसे ही पुश करेगी तो पिस्टन हमारा टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की तरफ जाएगा। तो इसे हम बोलते हैं पावर स्ट्रोक या फिर एक्सपांशन स्ट्रोक, क्योंकि एक तो हमारा जो है गैसेस का एक्सपांशन हो रहा है इसलिए हम इसे एक्सपांशन स्ट्रोक कह सकते हैं, और हमारी जो यूजफुल पावर है इसी स्ट्रोक में होती है इसलिए हम इसे पावर स्ट्रोक भी कहते हैं। तो यहाँ पे आपको ये समझ में आ गया कि हीट एडिशन कांस्टेंट वॉल्यूम पे कैसे होता है और एक्सपांशन जो है वो कैसे होता है। अब हम बात करते हैं कि जब हमारा एक्सपांशन कंप्लीट हो जाएगा, एक्सपांशन कंप्लीट कहाँ पे होगा, जब हमारा पिस्टन जो है वो टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर कंप्लीट पहुँच जाएगा, तो कंप्लीट एक्सपांशन हो जाएगा, तब वहाँ पे हीट रिजेक्शन प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो हम नेक्स्ट डायग्राम में देखते हैं कि हीट रिजेक्शन कैसे होता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को चीज़ जो है एक एक क्लियर हो रही है और आपको फील आ रहा है कि जो है engine एक्चुअल में कैसे वर्क करता है। तो यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके बताना है आपको कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से आपको समझाने की कोशिश की है। तो आगे हम देखते हैं। अब जब हमारा पावर स्ट्रोक कंप्लीट हो जाएगा, पावर स्ट्रोक कहाँ पे कंप्लीट होगा, जब हमारा पिस्टन जो है वो बॉटम डेड सेंटर पे पहुंच जाएगा। तो जैसे ही पिस्टन जो है हमारा बॉटम डेड सेंटर पे पहुंचेगा तो हमारा जो एग्जॉस्ट वाल्व है, ये क्या है आपका एग्जॉस्ट वाल्व, मैं कई बार आपको बता चुका हूँ, एग्जॉस्ट वाल्व या कह सकते हैं हम expansion valve, sorry expansion valve या फिर आपका आउटलेट वाल्व। तो पिस्टन जब हमारा बॉटम डेड सेंटर पे होगा तो यहाँ पे पूरे सिलेंडर के अंदर क्या है, हॉट गैसेस है, हॉट गैसेस। ये जो गैसेस हैं इनका जो प्रेशर है वो हाई है, तो हमारा जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उससे ये प्रेशर जो है वो हाई है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ये हमारा जो प्रेशर है ये हाई है। तो जैसे ही आप सभी को पता है heat flow from higher temperature to lower temperature, या फिर हम कह सकते हैं higher pressure to lower pressure. तो ये हमारी हीट जो है, यहाँ का प्रेशर जो है वो ज़्यादा है और बाहर का जो है हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, तो ये जो गैसेज हैं ये यहाँ से निकल जाएगी। और इस टाइम हमारा जैसे ही मान लो पिस्टन जो है वो बॉटम डेड सेंटर से, जैसे मान लो यहाँ से ऊपर से आया, ठीक है, यहाँ पे आके रुका और जस्ट ये जो है अप डायरेक्शन में यानी कि चेंज डायरेक्शन करेगा, उस टाइम में ये हमारा जो एग्जॉस्ट वाल्व है ये ओपन हो जाएगा और 95% गैसेस, ये चीज़ मैं आपको इंपॉर्टेंट बता देता हूँ, 90% जो गैसेस हैं वो इसी टाइम रिजेक्ट हो जाएगी।
यानी कि हमारा जो पिस्टन है वो फिक्स है एक जगह, कहाँ पे, बॉटम डेड सेंटर पे, डायरेक्शन सिर्फ चेंज कर रहा है, इसीलिए हम इसे हम बोल सकते हैं कि जो हमारी हीट रिजेक्शन है वो कांस्टेंट वॉल्यूम पे हो रही है। अब यहाँ पे आपको आज समझ में आया होगा कि हीट रिजेक्शन कांस्टेंट वॉल्यूम पे कैसे होती है। अब जब हमारी 95% गैसेज जो है वो एग्जॉस्ट हो चुकी है तो आपको ध्यान रखना है कि पिस्टन हमारा यहाँ से मोशन करना स्टार्ट होगा। तो जैसे ही पिस्टन जो है वो आपका बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर की तरफ जाएगा तो जो रिमेनिंग गैसेस हैं इनको हम क्या बोलेंगे, रिमेनिंग गैसेस, या हम हॉट गैसेस कह सकते हैं इनको। हॉट गैसेस जो होंगी ये पिस्टन के मूवमेंट की वजह से जो है ये एग्जॉस्ट हो जाएगी, इसलिए हम इसको बोलते हैं एग्जॉस्ट स्ट्रोक। हीट रिजेक्शन जो है वो कांस्टेंट वॉल्यूम पे हो रहा है क्योंकि 95% गैसेस जो है वो कांस्टेंट वॉल्यूम पे रिजेक्ट हो चुकी है, सिर्फ 5% की बात है, और इन 5% में भी पूरी की पूरी जो है आपकी जो गैसेस है वो नहीं निकलेगी, तो इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं, एग्जॉस्ट स्ट्रोक बोलते हैं। अब हम नेक्स्ट डायग्राम में देखते हैं। तो जैसे ही हमारा पिस्टन जो है वो बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर पे पहुंच जाएगा तब हमारा ये जो एग्जॉस्ट वाल्व है ये क्लोज हो जाएगा और हमारा जो सक्शन वाल्व है ये ओपन हो जाएगा। तो जैसे ही हमारा सक्शन वाल्व होगा तो उस टाइम पिस्टन जो है वो टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की तरफ स्टार्ट होगा, और उस स्टार्टिंग के टाइम में जो हमारा सक्शन वाल्व ओपन हो गया है, लेकिन यहाँ पे फ्यूल की जो है एंट्री नहीं होगी, नो एंट्री। अब यहाँ पे ये आप सोचोगे कि एंट्री क्यों नहीं हो रही है, हमारा जो फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सर है वो इसके अंदर एंटर क्यों नहीं कर रहा है। तो जैसे ही हमारा, आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि जैसे हमारा जो पिस्टन है वो टॉप डेड सेंटर पे तो पहुँच चुका है, ये जो आपका वॉल्यूम है ये कौन सा है, क्लियरेंस वॉल्यूम। इस क्लियरेंस वॉल्यूम में कुछ जो गैसेज है वो जो बर्न गैसेज है वो गैसेज रह गई है, तो ये गैसेज रहेगी, इनका जो प्रेशर होता है वो 1.2 टाइम्स ऑफ एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो सकता है, या फिर हमें 1.2 बार कह सकते हैं, क्योंकि हमारा जो एटमॉस्फेयर होता है उसका प्रेशर होता है 1 बार और इसका जो प्रेशर है वो 1.2 बार है। तो लो प्रेशर से हाई प्रेशर जो है हमारा जो फ्यूल है वो या फिर एयर फ्यूल मिक्सर है वो उसकी एंट्री नहीं होगी। तो फिर हमारा जैसे ही पिस्टन जो है वो टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर की तरफ स्टार्ट होगा और थोड़ा सा नीचे जाएगा, तो उस टाइम वहाँ पे फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सर की एंट्री होगी। तो जब हमारा पिस्टन जो है वो टॉप डेड सेंटर से थोड़ा सा नीचे आ जाएगा उस टाइम हमारा जो प्रेशर है वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाएगा या उससे थोड़ा कम हो जाएगा, तब यहाँ पे फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सर की एंट्री होगी। तो यहाँ पे ये चीज़ आपके समझ में आ गई। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ आपसे पूछना चाहता हूँ कि हमारा जो स्वेप्ट वॉल्यूम है, स्वेप्ट वॉल्यूम किसको बोलते हैं हम, टॉप डेड सेंटर से लेके बॉटम डेड सेंटर के जो बीच का जो वॉल्यूम होता है उसे हम क्या बोलते हैं, स्वेप्ट वॉल्यूम। लेकिन हमारा जो फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सर है वो टॉप डेड सेंटर से स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो वो थोड़ा सा नीचे से स्टार्ट हो रहा है। इसका मतलब जो हमारा एक्चुअल वॉल्यूम है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा, यानी कि जितना एयर फ्यूल मिक्सर आना चाहिए उतना आया नहीं, उससे थोड़ा सा कम आया। तो यहीं से जो कंसेप्ट आता है वो आता है वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी। तो यहाँ पे मैं बात करूँगा वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी की। तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी क्या होती है? Actual volume to the swept volume, क्योंकि ये आपका क्या है, आइडियल वॉल्यूम, आइडियल वॉल्यूम या फिर मैं इसे स्वेप्ट वॉल्यूम कह सकता हूँ, और ये आपका हो गया एक्चुअल वॉल्यूम, एक्चुअल वॉल्यूम। और यही जो एक्चुअल आइडियल वॉल्यूम है ये क्या है, ये आपका स्वेप्ट वॉल्यूम है, स्वेप्ट वॉल्यूम है। तो यहाँ पे आपने महसूस किया कि सच में जो जितना एयर फ्यूल मिक्सर आना चाहिए उतना नहीं आया, उससे थोड़ा सा कम आया। तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि जो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी है वो 100% नहीं हो सकती। तो वॉल्यूमेट्रिक एफिशिएंसी जो है वो 100% से कम हो रही है। तो जहाँ पे हमारा फ्रेश एयर फ्यूल मिक्सर ही कम आ रहा है, सिलेंडर का वॉल्यूम ही थोड़ा सा कम हो गया, तो एफिशिएंसी 100% तो वैसे भी नहीं हो सकती। तो यहाँ पे ऐसी एक एक फैक्टर जो है वो यहाँ पे इफेक्ट करता है उसकी एफिशिएंसी को। इसीलिए कोई भी इंजन की एफिशिएंसी है वो 100% नहीं हो सकती, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे फैक्टर इफेक्ट करते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यहाँ पे 8 डायग्राम से मैंने पूरे जो है four stroke engine petrol engine को डिटेल में समझाया है। एक एक चीज़ को मैंने आपको डिटेल में समझाया ताकि आपके दिमाग में छप सके। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये समझ में आया होगा, और ये भी मुझे पता है कि आप इसको भूलोगे नहीं, क्योंकि मैंने यहाँ पे कुछ ज़्यादा लिखाया नहीं है, बस आपको डायग्राम से महसूस कराने की कोशिश की है कि सच में Four stroke engine कैसे वर्क करता है। तो यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ऐसे ही वीडियो आपको आगे के टाइम में मिलने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय भारत, जय हिंद, थैंक यू।